ये तीन marginal auxiliaries हैं, need, dare or used to, अब ध्यान से सुनो, examiner जब error बनाता है, examiner जब error बनाता है, तो वो need or dare दोनों को, आदी बार तो main verb बना के दे देगा, और आदी बार model बना के दे देगा, सबसे बड़ी समस्या जो बच्चे को है, वो यही है, कि मुझे पता कैसे लगेगा, main verb है, या model है, वैसे तो concept या reading से पता लग जाता है, जिस जिसको नहीं पता लग पाए, उसको shortcut दे रही हूँ, जहां पे भी need or dare model होंगे, आपको sentence में इनके बिलकुल साथ या तो not दिखेगा, या फिर, इन शब्दों के बिलकुल साथ, या तो क्या दिखेगा, not, या क्या दिखेगा, first form, not या first form देखते ही समझ जाना, ये model ह अब इससे फरक क्या पड़ेगा, अगर ये model है, तो कभी इन पे SCIS नहीं लगेगा, और अगर ये main verb है, तो SCIS भी लग सकता है, ED भी लग सकता है, ING भी लग सकता है, समझते हो, main verb की कितनी form बनती है, कितनी, main verb की कितनी form, तो जब ये model होगा, तो sentence में क्या दिखेगा, या या फिर, क्या दिखेगा, या फिर, not या first form दिखने से क्या मान लोगे, और अगर model है, तो इसकी form change, अगर ये main verb है, तो two के साथ first form दिखेगा तुम्हें लाइन में, अगर two के साथ first form दिखेगा, तो तुम्हें इसकी form change करनी है, according to the subject, subject singular होगा, तो verb singular आजाएगी, subject plural होगा, तो verb plural आजाएगी, पर अगर ये model है, तो subject कैसा भी हो, कोई फरक नहीं पड़ेगा, हर case में same to same चलेगा, क्या हम समझ पाए बात को, सभी बच्चे समझ पाए, question लिखके पूछू, answer दोगे, ठीक है, जिनने homework नहीं किया, उननी से आजा, he, dares not go anywhere, जिससे पूछूंगी वो बताएगा, सारे चुप रहेंगे बाकी, सोच लो और देख लो सारे, सोच लिया, answer दे दीजिये आप, fourth bench पे second boy, आज का ही concept है, मैं पहचानती हूँ, आप नहीं बच्चे हैं, खड़े हुए, पर आज के ही concept को बताया जा सकता है, आपने गलती बतानी है, गलत क्या है और सही कैसे होगा, हाँ जी, dare के साथ ऐसे लगा हुआ है, बैठिए, बच्चा कह रहें, dare के साथ ऐसे लगा हुआ है, model form में आना चाहिए, और model form से हमारा मतलब क्या है, तो सही sentence बनेगा, he dare not go anywhere, बहुत सारे बच्चों को जो इसमें भरम रहता है, वो पेपर में यह रहता है, अभी rule ताजा ताजा है, तुमसे गलती नहीं होगी, एक्जाम में क्या गलती होती है, उसे लग रहा है, he singular subject है, तो वर्ब तो singular ही लगी हुए, dare सही है, पर वर्ब singular तब मानोगे ना, जब main verb होगी, यह शब्द यहाँ पे main verb है ही नहीं, यह किसका काम कर रहा है, model का और model का का काम कर रहा है, तो subject के इसाब से कोई बदलाव नह नहीं होगा, कभी can पे s देखा है, कभी should पे ing देखा है, कभी could पे ed देखा है, could it, shooting, cans, नहीं ना, क्योंकि वो model है, subject के अनुसार बदलने की कोई जरूरत नहीं है